दोस्तों अगर आपने भी अलग-अलग यूट्यूब चैनल पे अलग-अलग Adsense अकाउंट जोड़ने का सोच रहे हो या जोड़ लिए हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। आपको इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अलग-अलग चैनल पे यूज चाहते हो Adsense अकाउंट पे तो वो मत जोड़ो, ठीक है। क्यों नहीं क्यों नहीं जोड़ना चाहिए यही बताने वाला हूँ आपको इस वीडियो में। बहुत ही फ़ायदे वाली बात बताने वाला हूँ क्योंकि मैंने कर रखा है और मैं रियलाइज़ कर रहा हूँ और मैं पाँच छः साल से सात साल से मैं इसको देख रहा हूँ, ठीक है। तो आपको सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आप चाहते हो ना यार कि मैं मेरे दो चैनल है तीन चैनल है, अगर आपने एक चैनल बना लिया उस पर काम नहीं हो रहा, आप चाह रहे हो यार मैं दूसरा चैनल बनाऊँ तो दूसरा चैनल बनाऊँ तो क्या करूँ, अब Adsense अलग बनाऊँ कि इसी Adsense में जोड़ लूँ, तो आपको क्या कर लेना चाहिए, अगर आपकी पहले चैनल से इनकम नहीं हो रही ना दोस्तों तो आपको क्या कर लेना चाहिए, एक और चैनल बना लेना चाहिए अलग कैटेगरी का, उस पर काम कर लेना चाहिए और उसको भी इसी में लिंक कर दो, ठीक है। उसको इसी में लिंक कर दो, उससे फ़ायदा क्या रहेगा मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद अगर आप चाहते हो कि यार मेरे को तीसरा चैनल बना रहे हो तो तीसरा भी आप इससे लिंक कर दो, ठीक है। तीनों चैनलों को लिंक कर दो और फिर क्या करो कि आपके जब इनकम होने लग जाए तीनों चैनलों में से क्या होगा, जरूरी नहीं कि आपके तीनों चैनल ही वायरल हो जाएंगे, उसमें से दो चैनलों पर अच्छी इनकम हो रही है, एक चैनल पर नहीं हो रही है, ठीक है। आपने तीनों लिंक कर रखे तो आप क्या करो, तीनों तो लिंक तो कर दो, पर आपको क्या कर लेना चाहिए, अब क्या है कि यूट्यूब पे एक नया अपडेट आ गया है कि आप चाहो तो अपना Adsense अकाउंट को भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। Adsense अकाउंट को चेंज कर सकते हो, आप जाना अपने डॉलर वाले ऑप्शन पे, ठीक है, अपने वाई टी को वाई टी को ओपन करना, उसमें चेंज एसोसिएट का ऑप्शन आता है, उसमें जाके आप अपना क्या कर सकते हो, Adsense अकाउंट को भी चेंज कर सकते हो, सबसे पहली बात, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है। आप एक बार क्या करना, सबसे पहले शुरू में आप तीन चैनल बना रखे हो तो तीनों को एक Adsense से ऐड कर देना। उसके बाद में आप चाहो, जैसे कि आपके जिस चैनल पे सौ डॉलर से ज़्यादा की इनकम हो रही है ना, उस चैनल का आप चाहो तो Adsense अकाउंट चेंज कर सकते हो, ऑप्शन आपको मिलता है, ठीक है। पहली बात तो ये हो गई। कब करोगे, सौ डॉलर होने लग जाएगा, उससे आने लग जाएगा हर महीने, तब आप करना, ठीक है। अगर आप पहले कर दोगे ना तो उसके जो नेगेटिव जो इफेक्ट है वो क्या पड़ता है दोस्तों मैं बताता हूँ। जब शुरू शुरू में कोई चैनल मोनोटाइज होता है ना तो उसके जो सौ डॉलर है ना उसको छः छः महीने लग जाते हैं सौ डॉलर बनने में, किसी के दो महीने में बन जाते हैं, किसी के छः छः महीने, किसी के साल साल भी हो जाते हैं उस एक ही चैनल पे सौ डॉलर बनने में, ठीक है। अब उसमें फ़ायदा घाटा क्या होगा कि लोगों ने बोलते हैं यार अलग चैनल बनाओ तो अलग Adsense बनाओ, तो उससे घाटा क्या होगा आपको बताओ क्या होगा घाटा। घाटा आपको ये होगा कि आपने तीन चैनल बना लिए, तीनों चैनलों पर अलग अलग Adsense है, और जब तक आपके हर एक Adsense अकाउंट में सौ डॉलर नहीं होंगे ना, जब तक आपको पैसे नहीं मिलेंगे। पहली बात तो ये घाटा है, ठीक है। दूसरी बात क्या होगा कि जब अब ये कर लोगे ना तो आपको जब तक सौ डॉलर होएगे नहीं ना, आप मान लीजिए किसी पे सत्तर डॉलर होगा, किसी पे बीस डॉलर होगा, किसी पे दस डॉलर होगा, तो तीनों में से आपको पैसे नहीं मिलेंगे। कब तक नहीं मिलेंगे, जब तक उनके पर्सनल खुद के सौ सौ डॉलर नहीं हो जाते उस चैनल पर, ठीक है, मतलब उस Adsense पे, तो आपको ये घाटा रहेगा, ठीक है। अब जब सौ सौ डॉलर होने लग जाएंगे, ठीक है, मतलब सौ डॉलर होने लग जाएंगे तो क्या कर सकते हो फिर आप तो पर्सनल उस अकाउंट से पैसे निकाल सकते हो, पर सौ डॉलर तक आपको इंतजार करना पड़ा, इसके लिए आपको सालों तक फ्री में काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये घाटा है इसका, ठीक है, ये नेगेटिव पॉइंट है, आप आपके हिसाब से देख लेना इसमें, ठीक है।
तो आप क्या करना, शुरू में तो एक ही चैनल पे, अब अगर ये एक ही पे रहता ना, एक ही एडसेंस अकाउंट रहता तो सौ डॉलर तो हर महीने मिल जाता है आपको, ठीक है। पर ये आपको क्या रहेगा कि किसी के जिसके दस डॉलर है ना वो तो आपको मिलेगा ही नहीं पैसा, बहुत टाइम हो जाएगा उसको सौ डॉलर होने में, और किसी के बीस है तो वो पाँच महीने लगा देगा, किसी के ये है तो दूसरे महीने में आ जाएगा, ऐसे करके ये बहुत लंबा हो जाता है। तो आप चाहो तो शुरू में क्या कर सकते हो, एक एडसेंस से ऐड कर सकते हो, उसके बाद में आप क्या कर सकते हो, अपना एडसेंस अकाउंट चेंज कर सकते हो, ठीक है, और भी मल्टीपल, ठीक है, ऐड कर सकते हो इन तीनों चैनलों के लिए। जब तक इनकी जो एवरेज बढ़ नहीं जाए ना सौ सौ डॉलर की, जब तक आप क्या करोगे एक ही में चलने दो। और ध्यान रखो, सबसे बड़ी बात, कोई दिक्कत नहीं आती है, आपको ध्यान रखना पड़ता है कंटेंट किस टाइप का डाल रहे हो आप, ऐसा मत डालो जिससे आपका जो चैनल है, जो, जो एडसेंस है वो डिसेबल हो जाए। सबसे बड़ी बात आपको इस बात का ध्यान रखना, भले से आप एक चलाओ या दो चलाओ, ठीक है। तो ये दोस्तों फ़ायदे रहते हैं और ये नुकसान रहते हैं इसमें। तो आप क्या है कि आप शुरू में कर लो एक ही, क्योंकि शुरू शुरू में पैसे का रहता है और जब तक आप पैसे नहीं देखोगे तो आपका भी इंटरेस्ट नहीं बनेगा। तो आप क्या है शुरू में एक में जोड़ लो, बाकी आप चाहो तो आपको लगता है सौ सौ डॉलर हर उससे मिलने लग गया तो फिर आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। और एक बात और मैं आपको बता दूं, जब भी आप अपने तीन चैनल अगर लिंक कर रहे हो ना एक एडसेंस से, तो आपको तीनों जीमेल आईडी अलग अलग रखना, आपको इस बात का ध्यान रखना। उससे होगा क्या दोस्तों, बाय चांस कभी अगर आपका एक चैनल डीमोनेटाइज हो जाता है, मतलब डिसेबल हो जाता है, ठीक है, उसका मोनेटाइजेशन डिसेबल हो जाता है, तो उसकी जो जीमेल आईडी है ना वो भी बंद कर दी जाती है यूट्यूब की तरफ से, ठीक है, डिलीट कर दी जाती है। तो क्या होता है कि उसके अंदर फिर है ना, अगर आपने दो चैनल ऐड कर रखे तो आपको दिक्कत आएगी। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना, अलग अलग जीमेल आईडी बना लो। और अगर आपने एक से ही बना रखा है जिसमें ब्रांड अकाउंट बना रखे तो आपको ब्रांड अकाउंट बना लेना चाहिए, ठीक है। ब्रांड अकाउंट में फ़ायदा ये रहता है, अगर आपने आप एक, एक जीमेल आईडी में दो ब्रांड अकाउंट बना रखे यानी दो चैनल लिंक कर रखे, तो एक चैनल अगर डिलीट भी होता है ना तो एक ब्रांड अकाउंट उसमें बचा रह जाता है, ठीक है, क्योंकि मेरे साथ हुआ हुआ है और मैंने देखा हुआ है इस चीज़ को, ठीक है। तो यही मैं आपको इसीलिए बताने वाला हूँ, दो हज़ार अट्ठारह में मेरे साथ हुआ था ऐसा, एक चैनल डीमोनेटाइज हो गया था, उसमें मेरा एक ब्रांड अकाउंट था, तो मैंने उसको क्या करा था, दूसरी जीमेल आईडी पे ट्रांसफ़र कर दिया था, ठीक है। तो ऐसे भी आप कर सकते हो और आपको ब्रांड अकाउंट ही रखना है, ठीक है, अपने चैनल को ब्रांड अकाउंट रखना, आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो ये जो बातें थी आपको ध्यान रखना है इसको, और इस हिसाब से आपको काम करना है, ठीक है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी ना तो इस वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you for watching.